हेलो व्यूअर्स, यह है Cricket Line Guru का प्री मैच analysis सेगमेंट, जहां आपको मिलती है अपकमिंग मैचेस की छोटी बड़ी सारी इंफॉर्मेशन। और आज इस वीडियो में हम एनालाइज करने जा रहे हैं Australia Tour of England के 3rd T20 international का, जो खेला जाएगा the Rose Bowl Southampton में। दोनों ही टीम्स के पास दमदार गेंदबाज हैं और सेट बैटिंग लाइनअप है, लेकिन अभी भी यहाँ Australia की टीम थोड़ी आउट ऑफ ट्रैक नजर आ रही है। भाई लोग, यहाँ England की टीम ने पिछले दोनों ही मैचेस में Australia को अच्छा खासा डोमिनेट किया है और ये कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान के कंपैरिजन में England ने Australia को बड़ी आसानी से मात दी है, जो कि काफ़ी शॉकिंग भी है। 2-0 से टूर्नामेंट को अपने नाम करने के बाद ड्रेसिंग रूम से ये खबर आ रही है कि आखिरी मैच में जॉश बटलर नहीं खेलेंगे और पिछले मैच में इंजरी के बाद इयन मॉर्गन के खेलने के चांसेस भी कम नजर आ रहे हैं। तो क्या ऐसे में अब Australia के जीत के चांसेस बढ़ गए हैं? हमें कमेंट सेक्शन में अपना जवाब जरूर लिख के दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको मिलती रहे इसी तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो भाई बिना समय गवाए फटाफट वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और एनालाइज करते हैं दोनों ही टीम्स को और देखते हैं कौन सी टीम जीत सकती है ये तीसरा और आखिरी t20 match. तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पहले जरा हेड टू हेड कंपैरिजन कर लेते हैं। महारथियों से भरी दोनों टीमें कुल 19 बार एक दूसरे से भिड़ चुकी हैं, जिनमें से 9 बार Australia ने जीत दर्ज करी है, तो वहीं 8 बार England ने मैच को अपने नाम किया है और 2 मैचेस का कोई परिणाम नहीं निकला है। पिछले मैच में दोनों ही टीम्स की परफॉर्मेंस को देखते हुए यहाँ England की जीत का रास्ता साफ दिखाई दे रहा है। भाई पिच और मौसम के हाल पे गौर करें तो साउथहैम्पटन की पिच पे अभी तक टोटल 7 मैचेस खेले गए हैं, जिनमें से England ने 5 मैचेस अपने नाम किए हैं। पिच काफ़ी फ्रेश और फास्ट लग रही है, तो बॉलर्स को यहाँ डेफिनेटली काफ़ी मदद मिलने वाली है और यहाँ दोनों ही टीम्स को अच्छी बाउंस मिल सकती है, तो ऐसे में एक अच्छा बॉलिंग अटैक देखने को मिलेगा। मौसम पे नज़र डालें तो बारिश की बाधा होने की संभावना नहीं लग रही है। हेड टू हेड कंपैरिजन और पिच की जांच करने के बाद अब जरा दोनों ही टीम्स के स्क्वाड को भी परख लेते हैं। पहले टीम Australia पे नजर डाल लेते हैं। पिछले 2 मैचेस में Australia की टीम काफी स्ट्रगल करती दिखाई दी है। फर्स्ट मैच तो फिर भी जीतने के चांसेस लग रहे थे, लेकिन दूसरे मैच में Australia ने बेहद खराब प्रदर्शन किया था। टीम ने पिछले मैच में कुछ चेंजेस भी किए थे, लेकिन वो भी कुछ खास कारगर साबित नहीं हो पाए। स्टीव स्मिथ एक बार फिर तीसरे नंबर पे लाए जा सकते हैं और साथ ही टीम को मिडिल ऑर्डर में संभाल रहे मार्कस स्टोइनिस पे भी यहाँ स्पेशली गौर करने की जरूरत है। डेविड वार्नर और फिंच को इंग्लिश बॉलर्स के खिलाफ शुरुआत से ही दबाव बनाने की कोशिश करनी होगी। बॉलिंग अटैक पे नजर डालें तो पैट कमिंग्स, केन रिचर्डसन और मिचेल स्टार्क तीनों की ही पिछले मैच में लाइन और लेंथ बिगड़ी हुई दिखी थी। उम्मीद करते हैं कि वो जल्द ही पिच को अडेप्ट कर लेंगे और अपनी क्लास दिखाएंगे आने वाले मैचेस में। यहाँ पे एक स्पिनर्स को अगर टीम ड्रॉप करके एक बैट्समैन को ला सकती है तो वो काफी कारगर साबित हो सकता है।
आइए एक बार नजर डाल लेते हैं टीम की प्रोबेबल प्लेइंग 11 पे। Aaron Finch, David Warner, Steve Smith, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Alex Carey, Ashton Agar, Pat Cummins, Mitchell Starc, Kane Richardson, Adam Zampa. भाई ये तो था australia टीम का analysis. अब बढ़ते हैं अपनी दूसरी टीम england की ओर। टीम ने पिछले 2 मैचेस जीत के अपने मंसूबे साफ कर दिए हैं कि वो तीसरा t20 भी जीतना चाहेंगे। टीम के सभी सीनियर प्लेयर्स ने अब तक अपना 200% दिया है और सीरीज अपने नाम की है। लेकिन यहाँ england को जॉश बटलर की गैर मौजूदगी में थोड़ी परेशानी ज़रूर हो सकती है। ऐसे में टॉम बेंटन को एक बार फिर ऊपर खेलने का मौका मिलेगा और वो पाकिस्तान के खिलाफ अपने प्रदर्शन को एक बार फिर दोहराना चाहेंगे। और गौरतलब है कि पाकिस्तान के खिलाफ अच्छे रन्स करने के बाद अब मिडिल ऑर्डर में सैम बिलिंग्स को भी मौका मिल सकता है। यहाँ पे अगर कैप्टन इयन मॉर्गन इंजरी की वजह से बाहर होते हैं तो जोई डेनली को मौका मिल जाएगा टूर्नामेंट में आने का। england की बॉलिंग अभी तक काफ़ी दमदार रही है और सटीक रही है। जोफ्रा आर्चर और मार्क वुड की तूफानी रफ्तार ने शुरुआती ओवर्स में क्रूशियल विकेट झटके हैं। वहीं सैम करन्स डेथ ओवर में टीम को अच्छा सपोर्ट देते दिखे हैं। और भाई आदिल रशीद और क्रिस जॉर्डन तो england की गेंदबाजी में चार चांद लगाने में उस्ताद हैं ही। यहाँ पे हमने सभी पक्षों को अच्छे से देखा है और कहा जा सकता है कि england की टीम australia का अच्छा इम्तिहान लेने वाली है। आइए अब जरा टीम की प्रोबेबल प्लेइंग 11 भी देख लेते हैं। Jonny Bairstow, David Malan, Tom Banton, Eoin Morgan, Moeen Ali, Tom Curran, Chris Jordan, Adil Rashid, Jofra Archer, Mark Wood, Sam Billings. तो दोस्तों ये था full proof analysis Australia versus England के तीसरे t20 match का। हम फिर हाजिर होंगे इस सीरीज के लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल Cricket Line Guru के साथ।